नमस्कार साथियों, हिस्ट्री थ्रू टाइमलाइन के इस सेकंड सेशन में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। इसके पहले वाले सेशन को आप सभी ने देख लिया होगा एंड I hope वो आपको समझ आया रहेगा। वही उसी का एक्सटेंडेड सेशन है ये वाला, जिसके अंदर हम medieval indian history के बारे में बात करेंगे। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो डॉक्यूमेंट है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया रहेगा, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं and it is totally available for free. अब यहाँ पर मैं एक और डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ डॉक्यूमेंट पढ़ने से इतना ज़्यादा ग्रास्प नहीं आएगा, ठीक है। आपने डॉक्यूमेंट के साथ साथ आपने इस वीडियो को भी देखना है ताकि आप एग्जामिनेशन के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा नंबर ला सकें एंड Prelims को बहुत आसानी से क्लियर कर सकें। सो, हमारा वही ऑब्जेक्टिव रहा है जैसे मैंने कल भी आपको बताया, रीड रिवाइज एंड रिकॉल। और ये जो हमारा पूरा डॉक्यूमेंट है साथियों, it is on the basis of the UPSC previous year question papers and जो फर्दर एक्सपेक्टेड थीम्स है जिसके अंदर यूपीएससी सवाल पूछ सकता है उसके ऊपर। एंड जैसे कि अगर आपने यूपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स को अगर एनालाइज किया होगा एंड uh, अगर आपने मेरा Source Investigation Series जो यूपी uh, जो हमारे चैनल यूट्यूब के ऊपर भी मैंने अपलोड करा है, अगर उसको आपने देखा रहेगा तो आप समझ चुके रहेंगे कि यूपीएससी का माइंडसेट क्या है एंड वो किस जो फर्दर एक्सपेक्टेड थीम्स है उसके अंदर क्रोनोलॉजी को वो कितना इंपॉर्टेंस दे रहा है, और वही क्रोनोलॉजी को हम यहाँ पर टाइमलाइन के बेसिस पे कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड साथियों, हम यहाँ पर पूरे ही medieval history को इस पर्टिकुलर सेशन में टाइमलाइन के बेसिस पे हम पूरा कवर कर देंगे, जिसके बाद आपको कोई भी दिक्कत इतनी ज्यादा नहीं आएगी। आप कॉन्फिडेंटली कोई भी medieval indian history के सवाल को सॉल्व कर सकते हैं एग्जामिनेशन के अंदर। इसी के साथ साथ मैं आपके लिए एक और अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि the iashub की तरफ से कि समाधान सीरीज जो हमारा Prelims के लिए कोर सीरीज है, जो क्रैम मॉडल पे बेस्ड है, that is content revision, जो कंटेंट रिवीजन वाला मॉडल है उसके ऊपर हमने इसको बेस किया है ताकि आप इससे इफेक्टिवली आप Prelims को सॉल्व कर सके। ठीक है, जो यूपीएससी के जो क्वेश्चन आएंगे आपको उस पर्टिकुलर पेपर के अंदर, उसको देख के आप डरे नहीं और आपका जो probability of getting that answer right वो बहुत ज्यादा बढ़ जाए। एंड इसी के अंदर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जिसके जिससे बहुत सारे एस्पिरेंट बहुत घबराते हैं, उसको हमने बहुत अच्छे से डिकोड करा है एंड वो भी आपको इसके अंदर दिया जाएगा और इसके डिटेल्स भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए रहेंगे। आपने बस वहां पर फॉर्म भरना है and then the team will contact you. यहाँ पर देखिए, इस पर्टिकुलर हैंडआउट में हम क्या कवर कर रहे हैं, हम कवर करने वाले हैं the early medieval time period and the medieval time period. अब यहाँ पर मेजरली, अब देखिए ये हम मुगल सल्तनत तक हम इसको कवर करेंगे, बट ये स्टार्ट करने से पहले डॉक्यूमेंट मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा हिस्ट्री के बारे में। जैसे कि कल मैंने आपको बताया कि जो हिस्ट्री है उसको हम तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक, एक तो हो जाता है एंशिएंट हिस्ट्री, दूसरा हो जाएगा आपका medieval history and then इसके बाद हो जाएगा आपका मॉडर्न हिस्ट्री। अब इसमें क्या होगा ना कि एंशिएंट का तो टाइम पीरियड अपने को पता है कि भाई वो प्री हिस्टोरिक टाइम पीरियड से कब तक आएगा, जब तक नियरली सेवेंथ सेंचुरी एडी तक अपने इसको मानते हैं। That is the last mighty ruler, that is the Harshavardhana के हर्षवर्धन के निधन के बाद ये जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड है वहां पर समाप्त होता है। इसके बाद हम मेडिवल पीरियड की शुरुआत करते हैं, that is from seven from the eighth century AD onwards, जब इस्लामिक कॉन्क्वेस्ट इंडिया के अंदर बढ़ने लगता है एंड इंडिया के अंदर जो राजघराने होते हैं बहुत लोकल लेवल पे, वो सब पावर्स में आना शुरू कर देते हैं, that is a disintegrated empires in India. और इसीलिए हम मेडिवल पीरियड को है ना, मेडिवल पीरियड को हम दो भागों में डिवाइड कर देते हैं। एक होता है अर्ली मेडिवल एंड दूसरा होता है द एक्चुअल मेडिवल। अब देखिए अलग-अलग इतिहासकारों के हिसाब से अलग-अलग, अ, जो कैटेगराइजेशन है वो अलग-अलग होते हैं। मैं यहाँ पर बस आपको एक सिंपल कैटेगराइजेशन बताने की कोशिश कर रहा हूँ जिसमें यूपीएससी आपसे पूछ सकते हैं। जैसे यूपीएससी हमेशा Prelims के अंदर क्या पूछता है कि, अ, in the early, in the early quarter of the sixteen century क्या-क्या चीजें घटित हुई रहेंगी, उसको क्रोनोलॉजी में सजाइए, ऐसा करके सवाल आपसे पूछ लेगा। उसी हिसाब से यूपीएससी आपसे ये भी पूछ सकता है that in the early medieval indian history कौन से इवेंट्स हुए हैं, उसको क्रोनोलो-, उसको क्रोनोलॉजी में सजाइए, ऐसा करके। तो हमें वो पता होना चाहिए ना कि यार अर्ली मेडिवल क्या होता है और लेटर मेडिवल क्या होता है या मेडिवल क्या होता है। तो अर्ली मेडिवल जो होगा ना साथियों, वो जनरली आपका 8वीं शताब्दी एडी से शुरू होगा और वो 1206 एडी तक वो चलते रहेगा। 1206 एडी से यहाँ पर एक्चुअल मेडिवल पीरियड स्टार्ट होगा, क्योंकि यहीं पर इस्लामिक डायनेस्टीज इंडिया के अंदर सेटअप हुए थे, दैट इज द दिल्ली सल्तनत। और ये दिल्ली सल्तनत के बाद ये मेडिवल पीरियड चलते रहेगा, दैट इज दिल्ली सल्तनत के बाद जो मुगल एम्पायर आएगा वो भी मेडिवल के अंदर आएगा। लेकिन हम, हम मॉडर्न की शुरुआत कहाँ से बोलेंगे? तो मॉडर्न की शुरुआत है ना साथियों, जो यूरोपियन, यूरोपियन का पावर जब भारत के अंदर बढ़ जाता है तब से हम बोलते हैं मॉडर्न की शुरुआत हो जाती है। इसको हम जनरली एटीन्थ सेंचुरी एडी से समझ सकते हैं। कुछ कुछ लोगों के हिसाब से जब यूरोपियंस भारत में आना शुरू कर दिया उन्होंने, वो मेडिवल था, लेकिन जब अंग्रेज भारत में एकदम पावरफुल होने लग गए तब से भी हम मॉडर्न की शुरुआत करते हैं, ऐसा कुछ का बोलना होता है। सो, यहाँ तक अब मुझे प-, अब यहाँ तक ये होता है कैटेगराइजेशन। आई होप आपको ये चीज समझ आया रहेगा। अब let us just start with the early medieval कि अर्ली मेडिवल में क्या कौन से कौन से डायनेस्टीज थी और उनका क्रोनोलॉजी क्या है, टाइमलाइन क्या है। यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं स्टार्ट करूं तो अर्ली मेडिवल के अंदर देखिए, यहाँ पर नॉर्थ इंडिया में, अभी फिलहाल हम नॉर्थ इंडिया की बात कर रहे हैं, तो नॉर्थ इंडिया में तीन अलग-अलग डायनेस्टीज रूल कर रहे थे। वेस्ट में गुजरात की तरफ गुर्जर प्रतिहार रूल कर रहे थे एंड राजपुताना का भी एक एलिमेंट था उस समय पे। उसके साथ-साथ, अ, जो डेक्कन एरिया था वहां पर एक दूसरी dynasty that is the Rashtrakutas and eastern India के अंदर बंगाल में that is the Pala rulers. So 750 से 760 एडी के बीच में ये तीन डायनेस्टीज मेजरली बहुत पावरफुल हुई और ये तीनों इंडिया के नॉर्दर्न बेल्ट को पूरी तरीके से रूल कर रहे थे। साउथ इंडिया की बात साथियों अभी तक अलग है, उस पर अभी तक हम आए नहीं है। ये मैं नॉर्थ इंडिया और डेक्कन की ही सिर्फ अभी तक बात कर रहा हूं। अब उसी में हम अगर एक एक डायनेस्टीज को समझने की कोशिश करें तो सबसे पहला नॉर्थ इंडिया के अंदर हम बात करेंगे वेस्टर्न इंडिया के बारे में कि वेस्टर्न इंडिया के अंदर क्या चीजें हुई थी। अब वेस्टर्न इंडिया में दैट इज The Gujarat and the Rajasthan area में क्या हुआ कि एक डिनेस्टी थी, that is the Gurjar Pratihara dynasty. ये वेस्ट इंडिया और सेंट्रल इंडिया पे राज कर रही थी। इसका फॉर्मेशन लगभग कब हुआ है? 750 एडी में हुआ और ये चलते रहा 11वीं शताब्दी एडी तक। अब राजपुताना, ये ये जो डिनेस्टी थी ना, ये राजपुताना वाली डिनेस्टी थी, ठीक है। मतलब राजपुताना का जो एरिया है, राजस्थान का एरिया, एंड हमें तो ये चीज बहुत अच्छे से पता है ना कि राजस्थान रजवाड़ों का गढ़ है, बहुत सारे रजवाड़े वहां पर होते हैं। तो गुर्जर प्रतिहार के साथ साथ वहां पर बहुत सारे लोकल प्रिंसेस भी थे, रजवाड़े भी थे, जैसे कि तोमर्स हो गए, ठीक है। बाद में फिर इसके बाद चौहान आएंगे, फिर गोहिल आएंगे, मेवाड़ वाले आए, आ, आ, आ जाएंगे, फिर उसके बाद अपने गहड़वाल आ जाएंगे। तो ये अलग-अलग राजघराने उस टाइम पे राजपुताना में थे। लेकिन गुर्जर प्रतिहार मोस्ट प्रोमिनेंट होता है एंशिएंट, ये मतलब अर्ली मेडिवल टाइम पीरियड में, क्योंकि यहाँ पर इसके बहुत पावरफुल शासक होते हैं। अब गुर्जर प्रतिहार का रूलिंग पीरियड वो 11वीं शताब्दी एडी तक ये रूल करता है। और इनके बारे में हमको इन्फॉर्मेशन कहाँ से मिलती है साथियों, ये Prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हमको आईहोल इंस्क्रिप्शन से मिलता है एंड जो ह्यून सांग के रिकॉर्ड्स, ह्यून सांग एक बुद्धिस्ट ट्रैवलर थे जो हर्षवर्धन के समय पे भारत के अंदर आते हैं, हर्षा के टाइम पे, एंड हर्षचरिता से भी हमको गुर्जर प्रतिहार के बारे में पता चलता है। अब ये जो आईहोल इंस्क्रिप्शन है ना साथियों, ये चालुक्य, ये चालुक्य साम्राज्य का जो पुलकेशिन सेकंड थे ना, पुलकेशिन सेकंड, उनका इंस्क्रिप्शन था ये। पुलकेशिन सेकंड के एक कोर्ट पोएट थे रवि कीर्ति, उन्होंने इस पर्टिकुलर आईहोल इंस्क्रिप्शन को लिखा था। सो जस्ट ये नाम याद रखना। इनका कैपिटल क्या था? राजस्थान में भीनमल में। अब यूपीएससी का मेजर ऑब्जेक्टिव क्या होता है, यहाँ पर वो गुर्जर प्रतिहार क्योंकि इंपॉर्टेंट डिनेस्टी है, उसके रूलर्स का वो क्रोनोलॉजी आपसे पूछ सकता है। जैसे कि यूपीएससी ने ऑलरेडी पूछा हुआ है कि भाई आंध्र भोजा हम किसको बोलते हैं, ठीक है, आंध्र भोजा। बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि वो भोजा वन है, यूपीएससी ने ये भी पूछा है भोजा वन, ठीक है। अपने एग्जामिनेशन, अलग-अलग एग्जामिनेशन के अंदर यूपीएससी ये सब चीजें पूछता है कि भाई टाइटल क्या है और एंड उनके अलग-अलग नाम क्या थे। तो वही चीजें मैंने यहाँ पर लिखी है। तो क्रोनोलॉजी के अंदर यहाँ पर रूलर्स को लिखा गया है। अब यही डिनेस्टी के फाउंडर कौन होते हैं? हरिचंद्रा होते हैं, लेकिन हमें इनके बारे में इतना कुछ पता नहीं होता है। लेकिन ये इनके बाद, मतलब इनके कुछ समय के बाद हमें जो इनिशियल मोस्ट रूलर जो गुर्जर प्रतिहार के हमें पता चलते हैं, जिन्होंने गुर्जर प्रतिहार का एक्चुअल में एक नींव रखा, that was the Nagabhata one. And इनके बाद जो अगले रूलर थे that is the Vatsaraja. देखिए बीच में बहुत सारे रूलर्स हैं, ऐसा नहीं है कि ये प्रॉपर ही क्रोनोलॉजी है, क्योंकि there is lack of evidence, actual में there is lack of evidence and अलग-अलग सोर्सेज के हिसाब से अलग-अलग नाम यहाँ पर राजास को एट्रीब्यूट होते हैं, जो यूपीएससी पर्सपेक्टिव में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिखे हैं इन द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, मतलब इंपॉर्टेंट रूलर्स को क्रोनोलॉजी में मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। वत्स राजा जो थे, इनके समय पे इनका कैपिटल इनका कैपिटल कहाँ था? कन्नौज में। कन्नौज जो कि उत्तर प्रदेश में होता है। एंड कन्नौज को एक और दूसरे नाम से जाना जाता था, that is known as the Mahodaya. ये नाम याद रखना है। अब ये लॉजिक मैं आपको समझाऊंगा। इनका ओरिजिनल कैपिटल कहाँ है? भिनमल, राजस्थान में। लेकिन कन्नौज कैपिटल क्यों शिफ्ट हो गया ये मैं अभी आपको बताऊंगा थोड़ी देर में। इसके बाद अगले रूलर नागभट्टा होते हैं, देन उनके बाद रामदेवा होते हैं, and the one of the most important ruler is the Bhoja one, जिनको हम मिहिर भोजा के नाम से भी जानते थे। इन्होंने एक टाइटल लिया था that is known as the Adivaraha title. और ये हमको पता कहाँ से चलता है साथियों? It is from the Gwalior inscription. मतलब ग्वालियर के अंदर एक इंस्क्रिप्शन था जो इन्होंने करवाया था और उसके अंदर इनको नाम दिया गया था आदिवराहा। इसका मतलब क्या होता है कि शायद इनका जो रूल था it extended till Gwalior in MP, ठीक है। So that is one another thing, alright. So इसके बाद क्या होता है कि दूसरा हो जाएगा, इनके बाद जो अगले राजा हो जाएंगे that is the Mahendra Pal. Mahendra Pal के बारे में हमको कहाँ से पता चलता है? पंजाब इंस्क्रिप्शन से हमें पता चलता है कि भाई महेंद्र पाल जो है उनको एक और नाम से बुलाया जाता था, that is the Mahendra Yoddha. साथियों यूपीएससी ये सारे नाम जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए, एग्जामिनेशन पर्पस के लिए। एंड इनके कोर्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएट थे जिनका नाम था राजशेखरा। राजशेखरा, इन ये जो राजशेखरा है, राजशेखरा है, इसने इनको एक नाम से पुकारा है, that is the Nirbhay Narendra. मतलब वैसे व्यक्ति जिसको किसी का भी भय नहीं है। मतलब यहाँ पर इनका कितना पावर दर्शाया जा रहा है उस बारे में यहाँ पर चर्चा हो रही है। And he is also saying that Mahendra Pal has taken the title of Maharaja Adhiraja of the Aryavarta. Aryavarta मतलब नॉर्दर्न इंडिया का जो पूरा एरिया है वो आर्यवर्ता उसको बोला जाता था, और उसका महाराजा कौन है? That is Mahendra Pal one. इससे हमको क्या पता चल रहा है इनका पावर कितना होता है। ये टाइटल्स याद रखना है, ये कौन से कोर्ट पोएट इनके थे वो याद रखना है आपने। अगले, then there is the Bhoja, then there is the Mahipal one, and then उसके बाद जब राज्यपाल का रूल था ना, तब जाके सेकंड इस्लामिक इन्वेजन भारत के अंदर होता है, and that is the Mohammad Ghazni का इन्वेजन। सबसे पहला इन्वेजन किसका था? It was the Mohammad bin Qasim. इसके बाद जाके गजनी आया, and then after him Ghori came. Okay, so Rajyapal के समय पे ये हुआ, and one of the last rulers was Yashpal इनके समय में, ठीक है। अब इसके बाद, इसके बाद यशपाल के बाद कंटेम्प्ररी पीरियड में, अब देखिए यहाँ पर गुर्जर प्रतिहार के बारे में था, अब यहाँ पर उनके साथ साथ कंटेम्प्ररी में डेक्कन के अंदर कौन राज कर रहे थे वो भी अपने को देखना है ना। सो, यहाँ पर the next one is going to be the Rashtrakutas. अब राष्ट्रकूटास जो थे ये उनके पहले, राष्ट्रकूटास के पहले वेस्टर्न इंडिया जो डेक्कन एरिया था वहां पर एक दूसरी डायनेस्टी राज कर रही थी, that is known as the Chalukya dynasty. और यही चालुक्य डायनेस्टी के जो लीडर रूलर्स थे वो बहुत ज्यादा कमजोर हो गए थे, तो उन्हीं को रिप्लेस करके यहाँ पर डांटी दुर्गा ने।
और एक नया डायनेस्टी की नींव रखी, that is known as the Rashtrakuta dynasty, ठीक है। कीर्ति वर्मन टू वो राजा थे जिसको दांती दुर्गा ने हरा के इस डायनेस्टी को एस्टैब्लिश किया। अब कहाँ पर एस्टैब्लिश किया साथियों, तो मतलब इनका कैपिटल, इनका कैपिटल कहाँ होगा, उसको हम मालखेंड भी बोल सकते हैं या मान्यखेटा भी बोल सकते हैं, ठीक है। So Danti Durga is the founder, और दांती दुर्गा ने ये सारे टाइटल्स यहाँ पर लिए थे। टाइटल्स कौन से हो जाएंगे, महाराजा अधिराजा, परमेश्वरा और परमा भट्टराहा। तो ये टाइटल्स आपने याद रखना है क्योंकि एग्जामिनेशन पर्पस के लिए ये टाइटल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला हो जाएंगे कृष्णा वन। देखिए ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रूलर है। आपने एलोरा के अंदर आपने ये देखा रहेगा ना, the Kailashnath temple. So that Kailashnath temple it was constructed by Krishna one. And UPSC का एलोरा के अंदर ये जो मंदिर है ये बहुत हॉट एंड फेवरेट टॉपिक है, इसको ये पूछते ही आता है कुछ भी अलग-अलग डिमेंशन से। तो यहाँ पर that is why Krishna one बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं कि कृष्णा वन ने किसको हराया, so that is the Kirtivarman two को हराया। अब कृष्णा वन ने क-, कैलाशनाथ टेम्पल के अलावा क्या कुछ और भी बनाया क्या, तो हाँ उसने कन्नेश्वरा कॉलेज को बनाया। और इस समय पे इनका लैंग्वेज कौन सा था, इनका लैंग्वेज था कन्नड़ा, क-, ठीक है। Kannada was one of the major languages जो इस एरिया के अंदर प्रमोट हो रहा था। और इन्होंने को, कोई जैन स्कॉलर को पेट्रोनाइज किया था क्या, तो हाँ दो जैन स्कॉलर्स को पेट्रोनाइज किए थे। तो ये नाम आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद राष्ट्रकूटा के साम्राज्य में ना बहुत पावरफुल रूलर्स थे, ओके। यहाँ पर मैंने उन्हीं रूलर्स के बारे में लिखा हुआ है। <coughs> अब अगर मैं एक रूलर की बात करूं तो that is the Govind three. ये गोविंद थ्री इतने ज्यादा पावरफुल थे कि इनको कंपेयर किया जाता था with the Alexander and also the Arjun, जो पांडव के अंदर अर्जुन थे ना उनके साथ। सो, यहाँ पर यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि which of the Rashtrakuta rulers was compared with Alexander and the Pandav Arjun, ठीक है। तो वैसा करके and one of the most important ruler जिन्होंने राष्ट्रकूटा साम्राज्य को सबसे लंबे समय तक रूल किया, that is the Amoghavarsha. इनका रूल चौसठ साल का था। यूपीएससी ने ये भी सवाल पूछे हैं उनके एग्जामिनेशन में, the longest reigning ruler of the Rashtrakuta empire. So ये जो व्यक्ति है ना, he is known as the Ashoka of the south. अलग-अलग नामों से इनको जाना जाता है क्योंकि इनके कार्य वैसे रहे हैं और इनको कम, इनको अशोका ऑफ द साउथ तो बोला जाता है, लेकिन साथ-साथ में इनको कंपेयर भी किया जाता है किससे, चंद्रगुप्ता टू से, ठीक है। इनके कोर्ट में, इनके, इनके कोर्ट में इनके एक टीचर थे, जैन टीचर थे, जिनका नाम था जिना सेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यही जिना सेना ने जो ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर हैं लॉर्ड पार्श्वनाथ, उनके बारे, उनका बायोग्राफी लिखा जिसको इन्होंने बोला पार्श्वा बौद्ध। और यही व्यक्ति जिना सेना ने ही इस राजा को जैन के अंदर कन्वर्ट कर लिया। सो यहाँ पर आपसे पूछेंगे दैट, अ, जो अमोघ वर्षा हैं वो कौन से रिलीजन के अंदर कन्वर्ट हुए, सो इट वाज जैनिज्म, ठीक है। एंड इनका एक टाइटल क्या था, Veera Narayana, okay. So that is one thing. After that there is the Krishna three and इनको एक टाइटल दिया गया था कॉन्करर ऑफ कंचई एंड तजई। सो ये, ये राष्ट्रकूटा डायनेस्टी का रूल था। अब इसी के साथ अब इसके, अ, जो कंटेम्प्रेरीज के साथ कुछ हमले या जंग या टेंशन थे क्या, उन सब चीज़ों के बारे में अभी हम बात करेंगे थोड़ी देर में। एंड कंटेम्प्रेरी पीरियड में साथ ही साथ ईस्ट इंडिया में कौन सी डिनेस्टी थी साथियों? So it was the Pala dynasty. अब ये पाला डिनेस्टी जो है ना, ये वैसे लोगों ने फाउंड किया जो बुद्धिज्म के अंदर बहुत ज्यादा मानते थे। They were the Buddhist people. And ये जब ये डिनेस्टी खत्म होती है तो ये लास्ट डिनेस्टी होती है जो बुद्धिज्म जिसका स्टेट रिलीजन होता है। Okay, so this particular dynasty, this particular dynasty के जो राजा लोग होते हैं, ये लोग बहुत अलग-अलग मॉनेस्ट्रीज एस्टैब्लिश करते हैं, जो बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्रीज होते हैं, यूनिवर्सिटीज एस्टैब्लिश करते हैं, लोगों के अंदर कंपैशन लाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बट इसके साथ-साथ अब ये ना सोचना है आपने कि ये बुद्धिस्ट लोग थे तो ये लोग लड़ते नहीं थे, नहीं, ऑब्वियसली इन्होंने भी ये बंगाल के अंदर स्थित रहने वाले छोटे से साम्राज्य ने एक समय पे पूरा नॉर्थ इंडिया अपने कब्जे में ले लिया था। लाहौर, पेशावर और नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस तक के पूरे एरियाज को अपने कब्जे में ले लिया था। ये लोग ऐसे थे, ठीक है। सो एक्सपांशन के अंदर कॉन्करिंग एरियाज मतलब कॉन्कर्स तो हो ही रहे हैं। सो बुद्धिज्म मतलब ये नहीं कि ये लोग सिर्फ नॉन वायलेंस को प्रमोट कर रहे थे, बट स्टेट के एक्सपांशन के लिए भी काम कर रहे थे, बट साथ साथ में रिलीजन एंड टॉलरेंस को भी प्रमोट कर रहे थे। तो इनके रूलर्स की बात करूं तो इसके जो फर्स्ट रूलर थे जिन्होंने इस पर्टिकुलर डिनेस्टी को एस्टैब्लिश किया, that is known as the Gopala. इन्होंने एक बुद्धिस्ट मॉनेस्ट्री बनाया, that is the, that is in the Odanta, that is the Odantapuri monastery Bihar के अंदर। अब यहाँ पर साथियों ये याद रखना है कि यूपीएससी आपसे मैच द फॉलोइंग भी पूछ सकता है इन द यूनिवर्सिटी का एंगल। यूनिवर्सिटीज इसका हॉट फेवरेट टॉपिक है, ठीक है, कि ओडांतापुरी किसने बनाया, विक्रमशिला किसने बनाया, नालंदा किसने बनाया, ठीक है, ये जो सारे यूनिवर्सिटीज हैं। इसके बाद अगले राजा होते हैं धर्मपाल। धर्मपाल ने विक्रमशिला यूनिवर्सिटी के साथ साथ सोमपुरा मॉनेस्ट्री को भी बनाया बिहार के अंदर। इनको एक टाइटल दे दिया गया था उत्तरपथ स्वामी। अब ये टाइटल क्यों दिया गया साथियों? क्योंकि इन्होंने उत्तर के सारे एरियाज को कैप्चर कर लिया था, ठीक है। So that is one thing. Apart from that इनके कोर्ट में एक बुद्धिस्ट व्यक्ति थे जिनका नाम था हरिभद्र सूरी, ठीक है, हरिभद्र सूरी। इनके बाद जो अगले रूलर है that is the Devapala one. इनके कोर्ट इनके कोर्ट पोएट कौन थे? एक तो वज्रदत्ता जो कि बुद्धिस्ट थे और दूसरे हैं लोकेश्वरा सकता, ओके, लोकेश्वरा सतका। सो ये दूसरे व्यक्ति थे। एंड यहाँ पर यहाँ पर ये व्यक्ति क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं? क्योंकि ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने पांच बड़े-बड़े विलेजेस के रेवेन्यूज को नालंदा के मेंटेनेंस के लिए दे दिया था दान में। ओके, सो कुमार गुप्ता ने नालंदा को बनाया, लेकिन उसके कंटिन्यूएशन के लिए पैसा चाहिए तो वो पैसा जो विलेजेस से सबसे ज्यादा आएगा ये उन्होंने दिया। इसके बाद एक दूसरे रा, राजा होते हैं दैट इज द महिपाल। ये महिपाल वही राजा हैं जिनके जिनका जो सामना राजेंद्र चोल, ठीक है, राजेंद्र चोल से हुआ था। राजा राजा चोला के बेटे थे राजेंद्र चोल और ये चोला साम्राज्य के राजा थे जिन्होंने दक्षिण भारत से नॉर्थ इंडिया तक ये सबको हराते हुए गए एंड एंड में इन्होंने पूरे गंगा के ऊपर कब्जा कर लिया महिपाल को हरा के। तो यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन हमको कहाँ से मिलती है? तो एक इंस्क्रिप्शन से मिलती है, that is known as the Thirumalai inscription, जो राजेंद्र चोल का इंस्क्रिप्शन होता है। और इन्होंने किसको हराया उसमें? महिपाल को हराया, लेकिन मारा नहीं महिपाल को और ना ही यहाँ पर उनके डिनेस्टी को हटा के अपना खुद का शासन किया, नहीं, वो बस वहां पर हरा के वापस आ गए साउथ इंडिया के अंदर अपने राज्य को रूल करने के लिए। इनके बाद जो अगले रूलर होते हैं दैट इज द मदनपाल, ये आखिरी रूलर होते हैं इस पर्टिकुलर डिनेस्टी के। और यहीं पर बुद्धिस्ट जो लास्ट मेजर डिनेस्टी जो बुद्धिज्म को प्रमोट कर रही थी वो खत्म होती है। एंड इनके बाद एक नया जो हिंदू डिनेस्टी, एक नया हिंदू डिनेस्टी रूलर आता है जो बंगाल के एरिया को राज करेगा and that person is known as the Vijay Sena. और यही विजय सेना ने सेना साम्राज्य की नींव रखी बंगाल के अंदर, ठीक है। सो ये ये मेजर चीजें थी अर्ली मेडिवल पीरियड की इंडिया के संबंध में कि कौन से वो तीन अलग-अलग पावर्स थे यहाँ पर, ठीक है, जो इसको प्रमोट कर रहे थे। और ये जो भी हम पढ़ रहे हैं ना साथियों, इसको और डिटेल में, और डिटेल में हमने हमारे समाधान सीरीज के अंदर ऑलरेडी बताया हुआ है, ठीक है। और इस पर्टिकुलर समाधान सीरीज में आपको वो सारे ही इंफॉर्मेशन मिलेंगे जिससे आप Prelims को बहुत आसानी से क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हमारा ये जो समाधान सीरीज है ये बना है content, revision, application and mindset के बेसिस पे, ठीक है। क्योंकि ये जो हमारा समाधान सीरीज बना है वो कंटेंट, रिवीजन, एप्लीकेशन और माइंडसेट के बेसिस पे बना है। एंड इसी के साथ साथ हमने रिवीजन कार्ड्स भी इसके अंदर ऐड करे हैं साथियों, और ये रिवीजन कार्ड्स के डिटेल आपको मिल जाएंगे हमारे वेबसाइट पे भी और हमने इसे यूट्यूब पे भी फ्री में अपलोड भी करा हुआ है कुछ, कुछ रिवीजन कार्ड्स को, जो आपको यूपीएससी के जो भी टॉपिक्स है उसको जल्द से जल्द रिवाइज करने में मदद करे, क्योंकि revision is the key to clearing the prelims examination. So इसी के साथ साथ आपको इसका भी जो डिटेल है ये हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने ऑलरेडी ये डिटेल दे दिया है, तो लिंक के ऊपर क्लिक करें और उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी और हमारे टीम आपको कांटेक्ट करेगी। सो, इसके बाद अब आगे अगर हम बढ़े तो ये तो हमने देख लिया कि अर्ली मेडिवल के अंदर जो इंडियन रूलर्स थे उनका क्या मेजर रोल प्ले था। अब अर्ली अब इसके साथ साथ इसके साथ साथ एक और चीज हो रहा था आठवीं शताब्दी के अंदर। There was one situation known as the tripartite struggle. आपने ये नाम सुना रहेगा, ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल। मतलब क्या होता है कि तीन अलग-अलग पार्टी स्ट्रगल कर रही है एक पर्टिकुलर एरिया के लिए। और वो तीन पार्टीज कौन से थे? एक तो गुर्जर प्रतिहारास थे जो वेस्ट में थे, राष्ट्रकूटास जो डेक्कन में थे और पालास जो ईस्ट में थे। ये तीनों लड़ किसके लिए रहे थे? गैंगेटिक प्लेन्स के लिए। अब ये क्यों गैंगेटिक प्लेन्स के लिए लड़ रहे थे? क्योंकि गैंगेटिक प्लेन्स एक बहुत ही रिच रिसोर्सफुल एरिया था एग्रीकल्चरली, जो मिनरल्स के बेसिस पे, ठीक है, एंड स्ट्रैटेजिकली बहुत ज्यादा रिच था, वाटर भी वहां पर बहुत ज्यादा था। सो इन लोगों ने इस पर्टिकुलर एरिया के लिए लड़ना शुरू किया। कभी गुर्जर प्रतिहार ने राज किया, कभी पालास ने राज किया एंड कभी राष्ट्रकूटास ने राज किया। इसीलिए जब आप देखते हैं कि Kannauj was the capital of Rashtrakutas Bhinmal के बाद, सो मतलब क्या था कि उस टाइम पे गुर्जर प्रतिहार राज कर रहे थे। देन जब हमने देखा कि राजेंद्र चोल ने महिपाल को हराया और गैंगेटिक प्लेन्स के ऊपर कब्जा कर लिया, मतलब तब पालास यहाँ पर राज कर रहे थे। जब ये एक दूसरे से लड़ते जा रहे थे, लड़ते जा रहे थे, वो अपने मेन पावर को ही इरोड कर रहे थे। उनका पैसा खर्चा हो रहा था, इंपॉर्टेंट लाइफ्स जा रहे थे, जो जनरल्स थे, इंपॉर्टेंट व्यक्ति लोग थे, उनकी मृत्यु हो रही थी। उसी टाइम पे अ, उसी टाइम पे जो लोकल लोग थे यहाँ पर, जो इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे रजवाड़े, वो लोग यहाँ पर पावर में आना शुरू कर देते हैं। एंड यहीं पर, यहीं पर अ, राजस्थान के अंदर अलग-अलग साम्राज्य, जो राजपूताना साम्राज्य है, वो भी इमर्ज होने लगता है। एंड उन्हीं साम्राज्यों के विषय में अब अगर हम बात करें तो आठ एट्थ सेंचुरी एडी से ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक एक साम्राज्य था, ठीक है, जो, अ, जो तोमर डायनेस्टी हम जिसको बोलते थे, ठीक है। मतलब आठवें, आठ, एट्थ से ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक जो राजपूताना साम्राज्य थे वो थे। बारहवीं शताब्दी तक मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इस समय पे जो घुरी एंड जो घुरी का जनरल था वो मेजरली इन राजपूताना लोगों को वो डिफीट करने की शुरुआत कर देते हैं। एंड धीरे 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 अकबर, अक-, अकबर के टाइम तक ये राजपूताना का जो पावर था वो थो-, बहुत ज्यादा इरोड हो चुका था। इसीलिए यहाँ पर ये डिक्लाइनिंग फेज में मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये इसके अंदर सबसे पहले डिनेस्टी की मैं बात करूँ तो आठवीं शताब्दी में जैसे मैंने बताया कि एक डिनेस्टी बनती है that is known as the Tomar dynasty. अब आप सोचते रहेंगे कि दिल्ली भाई, आज दिल्ली को हम गढ़ मानते हैं, दिल्ली में ही सारे राजघरानों का कैपिटल रहा है दिल्ली, तो दिल्ली को आखिरकार बनाया किसने? तो दिल्ली को बनाया था इन तोमर लोगों ने, ठीक है, जो 736 के अंदर इन्होंने बनाया। अब तोमर्स के बारे में हमें इतना इन्फॉर्मेशन पता नहीं है, ठीक है, एंड तोमर जो थे इतना ज़्यादा काम भी इनका हुआ नहीं है। इनके बाद जो मेजर डिनेस्टी जिन्होंने राजपूताना को एक दिशा दिया, एक नींव रखा, उनका नाम था द चौहान डिनेस्टी। चौहान डिनेस्टी मतलब ये वही डिनेस्टी है जिसके अंदर पृथ्वीराज चौहान थे, ओके, जिन्होंने घुरी को 1191 एडी में हराया था। अब चौहान डिनेस्टी के मेन फाउंडेशन कब हुआ था? That is in the tenth century AD. और इसके one of the initial most rulers कौन थे? सिम्हा राजा, जिन्होंने टाइटल लिया था महाराजा अधिराजा। इसके बाद बहुत अलग-अलग रूलर्स आए, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन होते हैं? राय पिथौरा, जिनको हम पृथ्वीराज चौहान थ्री, पृथ्वीराज चौहान थ्री के नाम से भी हम जानते हैं। ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने मोहम्मद घुरी के साथ साथ इन्होंने दो युद्ध लड़े थे, दैट इज 1191 एंड 1192 एडी में, एंड इस युद्ध को बोला जाता है द बैटल ऑफ टारेन। 1191 में इन्होंने घुरी को हरा दिया था, लेकिन दूसरे युद्ध में ये हार गए थे। इनके कुछ कंटेम्प्रेरी रूलर्स थे, that is the Gahadwal, the, the rulers of Gahadwal. Gahadwal के एक राजा थे जिनका नाम था जयचंद्र। जयचंद्र की बेटी के साथ, दैट इज द संयोगिता के साथ इनके जो पृथ्वीराज थ्री है राय पिथौरा, उनका ब्याह हो गया था। एंड ऐसा बोला जाता था, ऐसा बोला जाता क्या था कि जब भी, जब भी कोई बाहर से व्यक्ति हमला करने आएगा राजपूताना पे, तो हम लोग, हाँ, जो भी रजवाड़े हैं राजस्थान में, वो सभी लोग जो पृथ्वीराज या जो चौहान साम्राज्य के लीडरशिप के अंदर वो उस विदेशी व्यक्ति के साथ लड़ेंगे। तो जब घुरी आया तो ऐसे सारे रजवाड़े मिल गए और वो विदेशियों के साथ लड़ने लग गए, ठीक है। ये जो भी इवेंट्स मैं साथियों आपको बता रहा हूँ, ये सब कंटेम्प्रेरी लेवल्स पे आपने देखना है, ठीक है, कि ये, ये जो इवेंट्स हो रहे हैं इस पर्टिकुलर टाइम पे, पालास के क्या इवेंट्स थे, पालास के अंदर कौन राजघराना था, देन राष्ट्रकूटास में कौन राजघराना था, एंड देन गुर्जर प्रतिहार में कौन राजघराना था। ओके, सो वो चीजें आपने साथ साथ में देखनी है।
नाउ आफ्टर दिस एक दूसरी डिनेस्टी होती है that is the Gahadwal dynasty. इसका इसका गठन कब होता है? ये 1090 एडी में इसका गठन होता है। लेकिन ये डिनेस्टी ये डिनेस्टी भी जल्दी खत्म हो जाती है, दैट इज 1194 एडी में ही ये खत्म हो जाती है, ठीक है। जब जब घुरी अपने जनरल को भेजता है इस पर्टिकुलर जयचंद्र को डिफीट करने के लिए एक बैटल में, क्योंकि जयचंद्र अब जयचंद्र ने पृथ्वीराज चौहान के साथ गद्दारी करके पृथ्वीराज चौहान को तो हरवा दिया था, तो लास्ट मेजर पावर जयचंद्र ही बचा था। एंड घुरी को पता था कि भाई जयचंद्र को हटाना बहुत जरूरी है अगर उसे नॉर्दर्न इंडिया के ऊपर कब्जा करना है तो। तो दैट इज वाई 1194 में बैटल ऑफ चंदावर के तहत उसे हटा दिया गया, ठीक है। अगला जो रहेगा दैट इज कंटेम्प्रेरी पीरियड में ही, मतलब आ, जो पाला साम्राज्य है उसके बाद जो दूसरा डिनेस्टी आता है that is the Sena dynasty. अब सेना डिनेस्टी ये एक हिंदू डिनेस्टी थी, इसने बुद्धिस्ट जो पाला रूलर्स थे उसको हरा के जो बुद्धिस्ट थे इन्होंने हिंदू साम्राज्य की एक नींव रखी। अब जो इनके अर्ली रूलर्स थे ना सेना साम्राज्य के, इनके बारे में हमको इतना पता नहीं है कि इनका भाई ओरिजिनेशन कब हुआ, कैसे हुआ, कहाँ पर हुआ एंड ऑल दैट चीज़ें। बट बट इनके कुछ नाम हमें पता है कि इनके अर्ली रूलर्स कौन थे। वन इज द वीरा सेना, दूसरे सामंत सेना एंड तीसरा हेमंत सेना। अब यूपीएससी आपसे यही नॉर्मल सवाल पूछ सकता है कि ये जो हेमंत सेना, वीरा सेना, सामंत सेना, ये लोग कौन से साम्राज्य के थे, तो ऐसा करके आपसे पूछ सकता है। लेकिन इसके one of the major rulers कौन थे? विजय सेना, ठीक है। विजय सेना को हम इसके फाउंडर के तहत कंसिडर करते हैं क्योंकि एक साम्राज्य के जो आकार है वो इनके ही समय पे दिया गया। Okay, they were the ancestors. Now इन्होंने ही इन्होंने ही बुद्धिस्ट रूलर्स को डिपोज करके वहां पर अपना साम्राज्य एस्टैब्लिश किया। इनके बारे में और इनकी प्रशंसा कुछ प्रशस्तियों में करी जाती है और वो प्रशस्ति कौन सी है? विजय प्रशस्ति। जो विजय प्रशस्ति है वो एक व्यक्ति ने करा है, that is the Sriharsha and the Devapala प्रशस्ति इसको किया है उमापति धरा ने। और ये जो प्रशस्तियां हैं यूपीएससी आपसे 100% कभी ना कभी तो आपसे पूछेगा, क्योंकि इन प्रशस्तियों के बारे में किसी को भी अभी तक आइडिया नहीं है। मतलब not major of the people actually know कि ये प्रशस्ति किसके लिए है। सबको पता है नासिक प्रशस्ति, इलाहाबाद प्रशस्ति, ये सब कौन से राजाओं के लिए होती है। इसके बाद इनके one of the major rulers थे लक्ष्मण सेना, जिन्होंने अलग अलग टाइटल्स लिए थे। नाउ इन्हीं के साथ साथ में कंटेम्प्रेरी पीरियड में, साथ साथ कंटेम्प्रेरी में एक्सट्रीम नॉर्थ इंडिया में भी तो कोई ना कोई रूल करता रहेगा ना। हम गैंगेटिक प्लेन्स और इन सब एरियाज की बात कर रहे थे, लेकिन कश्मीर की बात कौन करेगा? तो कश्मीर के अंदर उस टाइम पे भी एक हिंदू डिनेस्टी रूल कर रहा था जिसको हम बोलते हैं द कारकोटा डिनेस्टी, ठीक है। तो दो मतलब मेजरली इस्लामिक इस्लामिक रूल से पहले कश्मीर में दो मेजर हिंदू डिनेस्टीज वहां पर रूल, रूल कर रही थी। सबसे पहले कारकोटा डिनेस्टी वहां पर रूल कर रही थी एंड देन उसके बाद उत्पाला डिनेस्टी वहां पर रूल कर रही थी। अब इसी में जब मैं कारकोटा डिनेस्टी की बात कर रहा हूँ तो साथियों यहाँ पर ये जो कैपिटल के दो दो नाम होते हैं ना, ये आपने याद रखना है, ठीक है, क्योंकि यूपीएससी इसी के ऊपर सवाल पूछता है। अब पुरुषपुरा किसका कैपिटल था, ऐसा यूपीएससी सवाल पूछता है। Okay, so that is why अब इनका जो कैपिटल था वो दो नामों से जाना जाता है, एक तो है पारसपुर और दूसरा है परिहसपुरा। तो दोनों भी नाम एक ही है, ठीक है। एंड ऐसा बोला जाता है कि ये जो लोग थे कारकोटा वाले, ये सन गॉड को बहुत ज्यादा मानते थे। इनके कुछ इंपॉर्टेंट रूलर्स होते हैं, one is the Raja Durlabh Vardhan, then the Durlabh Laka, okay, Durlabh Bhaka, okay, ये दूसरा है। But most important ruler is going to be the Lalit Aditya Mukhpida, okay, मुख मुक्त पीड़ा जो है इनका दूसरा नाम भी बोला जाता है ललित आदित्य, इनका दूसरा, इनका ओरिजिनल नेम ललित आदित्य होता है। ओके, नाउ ये जो थे ना, ये सन किसके थे? दुर्लभ भका के। ओके, एंड इनका बहुत ज्यादा मेजर रोल प्ले था कश्मीर के अंदर हिंदू कल्चर को प्रमोट करने का। एंड इन दैट प्रमोशन सबसे पहला कार्य जो इन्होंने किया था, one of the earliest ones is going to be the construction of a temple. और इन्होंने कौन सा टेम्पल किया बनाया? द माथंड सन टेम्पल, जिसको हम earliest, one of the earliest sun temples भी कंसिडर करते हैं। ये अनंतनाग में इन्होंने बनाया। अब देखिए आज के टाइम में बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई कश्मीर के अंदर बहुत सालों से, बहुत ज़मानाओं से मुसलमान राज था। But here, here what do we understand that no, there was a Kashmir. Kashmir was initially under the rule of whom? It was under the rule of the Hindus. Okay. So apart from that, यहाँ एक हिंदू डायनेस्टी थी। अपार्ट फ्रॉम दैट एक दूसरा डायनेस्टी इनके बाद इनको डिपोज करके आता है, जिसमें हम देखते हैं उत्पाला डायनेस्टी। यूपीएससी आपसे पूछ सकता है कि ये डायनेस्टी के लोकेशंस को मैच करिए आप। ओके, सो वहां पर उत्पाल डायनेस्टी का नाम भी आएगा अगर यूपीएससी इस पे सवाल पूछेगा तो साथियों। अब इसमें यहाँ पर मैंने बहुत सारे अलग-अलग रूलर्स के क्रोनोलॉजी के अंदर आ, लिखे हुए हैं, ठीक है, बट उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट होती है क्वीन डिड्डा। क्वीन डिड्डा क्यों इंपॉर्टेंट होती है? क्योंकि इस महारानी के बारे में कश्मीर के एक इतिहासकार जिनका नाम होता है कल्हान, कल्हान ने एक पुस्तक लिखी थी रजत रंगिनी। ओके, बारहवीं शताब्दी में इन्होंने पुस्तक लिखी थी और यही रजत रंगिनी के अंदर ये कश्मीर के अलग-अलग राजघरानाओं के बारे में बात करते हैं, अलग-अलग राजाओं के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में और कश्मीर कैसे बनता है, और इनके कंटेम्प्ररी के बारे में भी बात करते हैं। तो उसी के अंदर इन्होंने क्वीन डिड्डा का भी वर्णन करा हुआ है अपने छठवें तरंगना में, अपने छठवें तरंगा में, तरंग, तरंगना में। अब इसके बाद, इसके बाद लोहारा डायनेस्टी ने इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर कब्जा कर लिया। तो यहाँ पर हमने कितने डायनेस्टीज देख लिए? टोटल तीन देख लिए। One is the Karkota, then the Utpala and the third is the Lohara. ठीक है, इसके बाद अगर हम साउथ इंडिया में कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड पे देखें कि भाई आठवीं शताब्दी से छठवें सॉरी छठवें शताब्दी से साउथ इंडिया के अंदर भी क्या चल रहा है, तो, तो यहाँ पर, यहाँ पर साउथ इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो हमने, हमने प्रीवियस सेशन में क्या देखा था कि साउथ इंडिया में पहले सतवाहनास थे, देन वाकाटाकस थे, देन इक्ष्वाकु थे, ठीक है, देन पल्लवाज आ गए, okay, Pallavas of Kanchipuram, then Chalukyas आ गए एंड देन फिर उसके बाद चोलाज आ गए, ठीक है, देन कदम्बाज एंड कलब्रस, वो सब
कदम्बाज एंड कलब्रास तो छोटे छोटे डिनेस्टी है, बट मेजरली हमें जाननी है। अब देखिए यहाँ पर ये जो बात हो रही है ना, ये इंपीरियल चोला डिनेस्टी की बात हो रही है, जो मेन लाइन चोलास थे। चोलास तीन अलग अलग होते हैं, एक तो संगम चोला होते हैं जो हमने पहले देखे, इसके बाद ये मेन लाइन चोलास होते हैं, इनको हम इंपीरियल चोलास के नाम से भी जानते हैं, and then third it is going to be the later Cholas. जब चोला साम्राज्य डिक्लाइन होने लग गया, क्यों डिक्लाइन होने लग गया? क्योंकि लेटर चोला जो रूलर्स थे वो बहुत कमजोर थे, तब हम बोलते हैं उसको लेटर चोलास। ओके, सो अब पॉइंट ये है कि 850 में ये डिनेस्टी एस्टेब्लिश हुई साउथ इंडिया के अंदर, एंड धीरे धीरे करके इसने मुख्य रूप से सारे ही साउथ इंडिया को अंडर कंट्रोल ले लिया। बट इनसे पहले कौन था साउथ इंडिया के अंदर, जो हमने कल देखा था साथियों। अब यही इसी पॉइंट पे मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये साउथ इंडिया है। अब इसी के अंदर मैं क्या अपने क्या देख सकते हैं कि सबसे पहले साउथ इंडिया में during the fourth century AD यहाँ पर एक डिनेस्टी बनती है जिसका नाम होता है पल्लवास। ओके, पल्लवास ऑफ कांची। इनका कैपिटल जो होता है वो कांचीपुरम में होता है। एंड ये ये जो पल्लवास डिनेस्टी थी ये यहाँ पर रूल करते जा रही थी। इसके बाद वेस्ट इंडिया में, वेस्ट मतलब कर्नाटका एंड जो एरियाज हैं वहां पर एक दूसरी डिनेस्टी एस्टैब्लिश होती है जिसको हम बोलते हैं दी चालुक्य रूलर्स। ओके, ये चालुक्यास जो है वेस्टर्न चालुक्यास होते हैं। ओके, वेस्टर्न चालुक्यास होते हैं। ओके, एंड ये जो वेस्टर्न चालुक्यास का कैपिटल होता है दैट इज द वातापी। अब ये जो डिनेस्टी थी ये छठवें शताब्दी में बनती है, सिक्स सेंचुरी एडी में बनती है। एंड धीरे धीरे करके यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि इन दोनों का कॉन्क्वेस्ट होते जा रहा है, मतलब इन दोनों का लड़ाई होते जा रहा है। अब six century six century AD में अब नॉर्थ इंडिया में सोचिए कौन कौन है। ओके, सिक्स सेंचुरी एडी में नॉर्थ इंडिया में है the Pushyabhuti dynasty, then there is the Maukhari rulers, ये लोग नॉर्थ इंडिया के अंदर है, देन शशांक गौड़ा है। सो ये कंटेम्प्रेरी पीरियड में चलते जा रहा है। धीरे धीरे क्या हो गया कि इन दोनों के बीच में टकराव बढ़ते गए, चालुक्यास और पल्लवास के बीच में टकराव बढ़ते गए। फिर जब चालुक्यास इनिशियली जीत जाता है, चालुक्यास के एक रूलर होते हैं जिनका नाम होता है पुलकेशन सेकंड। ये पुलकेशन सेकंड जो हैं, जब यहाँ पर चालुक्यास को, जब यहाँ पर पल्लवास को हराते हैं, तो पल्लवास को हराने के बाद जो पल्लवास का एक नॉर्दर्न एरिया था, ठीक है, पल्लवास का एक नॉर्दर्न एरिया था, मतलब ये वाला जो बेल्ट है ना, चालुक्यास के इतने किंगडम को वो एक्सपांड कर देते हैं और यहाँ पर एक नया चालुक्यन ब्रांच बनता है, ठीक है। मतलब चालुक्यास, चालुक्यास के पुलकेशन सेकंड, उस समय के पल्लवा के राजा, उस समय के पल्लवा के राजा जो होते हैं महेंद्र वर्मन, उनको हरा देते हैं एंड अपने डिनेस्टी को एक्सपांड कर लेते हैं। लेकिन उनके जस्ट उनके जो बेटे थे, पल्लवा के जो बेटे थे, that is the Narasimha Varman, Narasimha को ये अच्छा नहीं लगता है एंड नरसिम्हा वर्मन पुलकेशन सेकंड पे जंग का घोषणा कर देते हैं एंड पुलकेशिन को हरा देते हैं। मतलब वेस्टर्न चालुक्य का ब्रांच हार गया, लेकिन जो ये एक्सटेंशन था ना यहाँ पर, या जैसे ही पुलकेशिन सेकंड हार गया, यहाँ के जो मेन व्यक्ति थे, गवर्नर थे, उन्होंने अपना इंडिपेंडेंस ले लिया और बोल दिया कि भाई हम जो है ना, हम ईस्टर्न चालुक्याज हैं जो वेस्टर्न चालुक्याज से जुड़े हुए नहीं हैं। तो यहाँ पर ये एक दूसरा ब्रांच बन जाता है और पल्लवास का डायनेस्टी वापस से पावरफुल होते रहता है, होते रहता है। तो ये यहाँ पर मेजर पॉलिटिक्स चल रहा था एंड वॉर का सिनेरियो चल रहा था। जब ये सब आठवें शताब्दी तक चल रहा था, आठवें और नौवें शताब्दी तक, तो फाइनली क्या हो गया, नाइन्थ सेंचुरी एडी के अंदर, मतलब 850 एडी में इस पर्टिकुलर एरिया में, that is the Tanjore area है, यहाँ पर, यहाँ पर मेन लाइन चोलास का एस्टैब्लिशमेंट होना शुरू हो जाता है। अब वो मेन लाइन चोलास को एस्टैब्लिश कौन करते हैं? सबसे पहले व्यक्ति जो रहेंगे that is going to be the Vijayalaya Chola. ये फाउंडर हैं इस पर्टिकुलर डायनेस्टी के और ये फ्यूडेटरी किसके थे? पल्लवास ऑफ कांची के, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे आप देखिए, पल्लवास, पल्लवास का जो रूल था वो इतना एक्सटेंड हो चुका था, पल्लवास का रूल इतना एक्सटेंड हो चुका था, ये जो है ना, ये वाले जो हाईलाइटेड किया है मैंने, ये पल्लवास है, ठीक है। और यहाँ पर एक एरिया था जो चोला रूलर्स का था और ये चोला रूलर्स उनके फ्यूडेटरी थे। तो जैसे ही पता चलता है कि भाई ये पल्लवास बहुत कमजोर हैं, तब जाके इन्होंने उनको डिपोज कर लिया और विजयाला ने अपनी एक नया साम्राज्य बना दिया, that is the Chola empire. इसके बाद बहुत अलग-अलग पावरफुल रूलर्स आए, जैसे कि विजयाला के बाद आदित्य वन आए, आदित्य वन के बाद परांटका आए। परांटका ने अपने एरियाज को और ज्यादा एक्सपांड कर लिया और उन्होंने अपने टाइटल्स अडॉप्ट करे, that is the Madurantaka and Madurai Konda. ये टाइटल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि यूपीएससी आपसे इन्हीं टाइटल्स के बारे में सवाल पूछेगा, तो इसको ध्यान रखना है, है ना। अब इसके बाद परांटका सेकंड सुंदर चोल। अब ये बहुत सारे पावरफुल राजा थे, इन्हीं के अंदर अगर मैं सबसे पावरफुल, मतलब मोस्ट ऑफ द पावरफुल राजाओं के अंदर अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट लोगों की मैं बात करूं, so the first one it is going to be the Raja Raja one, okay, Raja Raja Chola. ये जो राजा राजा चोल हैं, इन्होंने अपने डायनेस्टी को और एक्सपांड किया और साउथ इंडिया के मेजर एरियाज को इन्होंने अपने अंडर लिया। सिर्फ साउथ इंडिया तक ही ये नहीं रुके, ये श्रीलंका के ऊपर भी इन्होंने कब्जा किया, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ श्रीलंका, और उसको इन्होंने नया नाम दे दिया था जिसको हम बोलते हैं मुम्मुडी चोला, ठीक है, मुम्मुडी चोला। अब उसी के बेसिस पे इन्होंने एक टाइटल भी अडॉप्ट कर लिया था, that is the Mummudi Chola Deva. And इसके अलावा इन्होंने एक दूसरा टाइटल भी अडॉप्ट किया, that is the Ulagalantha Perumal. After the Raja Raja Chola there is going to be his son Rajendra Chola, जिन्होंने अलग-अलग टाइटल्स अडॉप्ट किए क्योंकि इन्होंने अलग-अलग जो एरियाज है उसके ऊपर कैप्चर कर लिया, ठीक है। दैट इज, अगर मैं टाइटल की बात करूं, जैसे यहाँ पर मधुरंटका है ना, या, या मदुरई कोंडा, मदुरई कोंडा मतलब कॉन्करर ऑफ मदुरई, तो वैसे ही अगर राजेंद्र चोला वन अगर अलग-अलग एरियाज को कॉन्कर कर रहे हैं तो मतलब वो उन एरियाज के हिसाब से अपना नाम रखेंगे, ओके। सो यहाँ पर सो, इन्होंने भी एंड राजेंद्र चोला के थिरुमलई इंस्क्रिप्शन के हिसाब से हमने क्या देखा कि ये नॉर्थ इंडिया गए थे, महिपाल जो पाल साम्राज्य के थे उनको इन्होंने डिफीट कर दिया। Okay, that is one thing. After, after Rajendra Chola अलग-अलग अलग-अलग राजा और आए, लेकिन ये जो राजा थे ये इतने पावरफुल नहीं थे। तो क्योंकि वो पावरफुल नहीं थे तो साउथ इंडिया के अंदर कुछ दूसरे डिनेस्टीज भी थे, that is going to be the Pandyas. And वो पंड्यास से जब जंग लड़ रहे थे तो पंड्यास ने अंत में चोलास को हरा दिया। Okay, so that is one thing. Now वही जब मैं लेटर रूलर्स की बात कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे लेटर रूलर्स का नाम मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। Kulothunga, Kulothunga last major powerful ruler थे। कुलोथुंगा के बाद जो रूलर्स आए ना वो सारे बहुत कमजोर रूलर्स थे, केपेबल इतने नहीं थे जो इतने बड़े साम्राज्य को एकत्रित करके रख सके। आफ्टर, आफ्टर ये particular episode, okay, contemporary period में उसी टाइम फ्रेम में एक और चीज होता है, दैट इज इंडिया के अंदर बाहर से इन्वेजन होने लग जाते हैं। जैसे कि ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल जब चल रहा है राष्ट्रकूटास, पालास एंड गुर्जर प्रतिहार के बीच में, तो ये जंग के अंदर बहुत रिसोर्सेज लॉस्ट हो रहे हैं and because of that western लोगों को, ये जो फॉरेनर्स हैं उनको एक मौका मिल जाता है इंडिया के ऊपर हमला करने का। One of the earliest invaders into India it was going to be Mohammad bin Qasim, जो 712 एडी में भारत के सिंध एरिया के अंदर, अखंड भारत के सिंध एरिया के अंदर वो हाँ, हमला करता है। और वहां पर एक राजा होते हैं जिनका नाम होता है राजा दाहिर। वो उसको मार के, राजा दाहिर सिंध के राजा होते हैं आ, उस पर्टिकुलर समय पे। उसके पहले, दाहिर के पहले वहां पर बुद्धिस्ट साम्राज्य था। दाहिर ने वो हटा के अपना खुद का साम्राज्य एस्टेब्लिश किया। मोहम्मद बिन कासिम आता है, दाहिर को हराता है, ठीक है, मार देता है एंड then दाहिर के एरिया के ऊपर कुछ समय तक राज करते रहता है। Okay, and at that point of time major, major जो कंटेंशन था ना इनके बीच में, आ, वो था the port of Deval. Port of Deval मतलब आज के समय का जो कराची पोर्ट है उसके बेसिस के ऊपर इनका मेन टकराव था। इसके बाद वहां पर मतलब लगभग 200 सालों तक किसी ने भारत के ऊपर आक्रमण नहीं किया, लेकिन गजनी, उसके बाद एक डिनेस्टी होती है द गजनवीड एम्पायर, उसका जो मोहम्मद ऑफ गजनी है वो इंडिया के ऊपर इन्वेड करता है। वो लगभग, वो लगभग लगभग बहुत सारे इन्वेजन करता है, मतलब उसके अंदर वो टोटल 17 रेड्स इंडिया के अंदर करता है, जिसके अंदर वो 16वां रेड सोमनाथ मंदिर के ऊपर कर, करता है। मेजर इसके रेड्स का टारगेट क्या होता है, that is going to be the temples of India. Okay, and ये मंदिरों के सोने को ये लूट के वापस लेके जा रहा था। आफ्टर मोहम्मद गजनी, महमूद ऑफ घुरी ये भारत के अंदर इन्वेड करना शुरू करता है 1175 एडी के बाद से, एंड वो अलग-अलग, अलग-अलग लोगों के साथ वो यहाँ पर जंग लड़ता है। <coughs> एंड, एंड इसी पर्टिकुलर जंग में वो एक व्यक्ति के साथ जंग लड़ता है, that is going to be the battle of Tarain, that is the Prithviraj Chauhan. दो जंग लड़ते हैं, 1191 में पृथ्वीराज जीत जाते हैं, बट 1192 में पृथ्वीराज की हार होती है। एंड जैसे ही हार होती है वैसे ही मोहम्मद घुरी इंडिया के अलग-अलग एरियाज के अंदर एक्सपांड करने लगता है। उस टाइम पे मोहम्मद घुरी के तीन जनरल्स होते हैं, The the first and the most capable was Qutubuddin Aibak. The second is is going to be Nasiruddin Qabacha and third is Tajuddin Yalduz. ये तीनों गवर्नर्स, ये तीनों जनरल्स में से, मिलिट्री जनरल्स में से सबसे पावरफुल कुतुबुद्दीन ऐबक होते हैं। तो घुरी के मृत्यु के बाद यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक अगले आ, मतलब उन, वो अपना एक नया डिनेस्टी एस्टैब्लिश कर लेते हैं and at that point of time वो स्लेव डिनेस्टी कहलाता है एंड इसी के साथ दिल्ली सल्तनत का भारत के अंदर शुरुआत होता है, अर्ली मेडिवल का समापन होता है एंड एक्चुअल मेडिवल पीरियड का शुरुआत होता है। Okay, so this is going to be यहाँ पर यहाँ पर जो मोहम्मद घुरी है उसकी मृत्यु उसकी मृत्यु एक पर्टिकुलर खोकर ट्राइब की वजह से होती है और ये खोकर ट्राइब जो है ना, ये बहुत खोखर ट्राइब था जिससे मोहम्मद घुरी भी डरता था। तो यहाँ पर आपने ये खोकर ट्राइब याद रखना है और इसका एसोसिएशन मोहम्मद घुरी के साथ याद रखना है। और साथ ही जो भी अभी तक हमने पढ़ा है, ये जो हमने पढ़ाई करी है उसको कहीं ना कहीं तो अप्लाई करना पड़ेगा ना कि क्या हम Prelims के अंदर इसको एक्चुअल में हम कर पा रहे हैं क्या। एंड Prelims में हमें तो पता है ना कि सिर्फ 100 105 मार्क्स अगर हम ला ले तो कहीं ना कहीं हम सेफ हैं। ओके, सो वो चीज़ करने के लिए जो भी हम पढ़ते हैं उसको हम सही तरीके से अप्लाई कर सकें, एग्जामिनेशन को अच्छे से एंड पॉजिटिवली हम क्लियर कर सकें। कीपिंग दैट इन माइंड आपको मिनिमम 100 स्कोर 105 स्कोर आ जाए, उस हिसाब से we have launch this particular test series that is the Shatak plus, जिसके अंदर आपको लाइव आंसर डिस्कशन हम देंगे। 50 जो 50 मार्क्स के 50 क्वेश्चंस के टेस्ट सीरीज रहेंगे, ठीक है। वो वैसे ही हम 20 टेस्ट आपको प्रोवाइड करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पर एआई बेस्ड आपका टेस्ट एनालिसिस होगा, कौन से एरियाज वीक हैं, किसके ऊपर आपको वर्क करने की जरूरत है, ये सारी चीज़ें हम इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के अंदर देंगे। हमारे जो थाउजेंड्स ऑफ एस्पिरेंट्स जो इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज को देख रहे हैं, ये मतलब जो इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज में एनरोल्ड हैं, उनका रैंकिंग डेली टेस्ट के अंदर उनका डेली रैंकिंग होगा कि वो कौन से रैंक पे स्टैंड कर रहे हैं, ताकि आपको पता चल रहा है कि आपको कितनी मेहनत करने की जरूरत है। तो ये सारी चीजें हम इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज के अंदर लाए हैं साथियों। सो इसके इसके भी जो डिटेल्स है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिए गए हैं। So you can click on the link and you can enroll for clearing the prelims examination very much smoothly and easily.
तो वहाँ तक था हमारा अर्ली मेडिवल टाइम पीरियड। अब हम बात करेंगे हमारा एक्चुअल में medieval time period, that is the medieval Indian history के बारे में। साथियों, यूपीएससी के अंदर medieval indian history का इंपॉर्टेंस है एंड यूपीएससी सवाल पूछता है medieval indian history पे, तो इसे हमने।
के अंदर है, देन शशांक गौड़ा है। सो, ये कंटेम्प्रेरी पीरियड में चलते जा रहा है। धीरे धीरे क्या हो गया कि इन दोनों के बीच में टकराव बढ़ते गए, चालुक्यास और पल्लवास के बीच में टकराव बढ़ते गए। फिर जब चालुक्यास इनिशियली जीत जाता है, चालुक्यास के एक रूलर होते हैं जिनका नाम होता है पुलकेशन सेकंड। ये पुलकेशन सेकंड जो हैं, जब यहाँ पर चालुक्यास को, जब यहाँ पर पल्लवास को हराते हैं, तो पल्लवास को हराने के बाद जो पल्लवास का एक नॉर्दर्न एरिया था, ठीक है, पल्लवास का एक नॉर्दर्न एरिया था, मतलब ये वाला जो बेल्ट है ना, चालुक्यास के इतने किंगडम को वो एक्सपांड कर देते हैं और यहाँ पर एक नया चालुक्यन ब्रांच बनता है, ठीक है। मतलब चालुक्यास, चालुक्यास के पुलकेशिन सेकंड, उस समय के पल्लवा के राजा, उस समय के पल्लवा के राजा जो होते हैं महेंद्र वर्मन, उनको हरा देते हैं एंड अपने डायनेस्टी को एक्सपांड कर लेते हैं। लेकिन उनके जस्ट उनके जो बेटे थे, पल्लवा के जो बेटे थे, that is the Narasimha Varman, Narasimha को ये अच्छा नहीं लगता है एंड नरसिम्हा वर्मन पुलकेशिन सेकंड पे जंग का घोषणा कर देते हैं एंड पुलकेशिन को हरा देते हैं। मतलब वेस्टर्न चालुक्य का ब्रांच हार गया, लेकिन जो ये एक्सटेंशन था ना यहाँ पर, या जैसे ही पुलकेशिन सेकंड हार गया, यहाँ के जो मेन व्यक्ति थे, गवर्नर थे, उन्होंने अपना इंडिपेंडेंस ले लिया और बोल दिया कि भाई हम जो है ना, हम ईस्टर्न चालुक्याज हैं जो वेस्टर्न चालुक्याज से जुड़े हुए नहीं हैं। तो यहाँ पर ये एक दूसरा ब्रांच बन जाता है और पल्लवास का डायनेस्टी वापस से पावरफुल होते रहता है, होते रहता है। तो ये यहाँ पर मेजर पॉलिटिक्स चल रहा था एंड वॉर का सिनेरियो चल रहा था। जब ये सब आठवें शताब्दी तक चल रहा था, आठवें और नौवें शताब्दी तक, तो फाइनली क्या हो गया, नाइन्थ सेंचुरी एडी के अंदर, मतलब 850 एडी में इस पर्टिकुलर एरिया में, that is the Tanjore area है, यहाँ पर, यहाँ पर मेन लाइन चोलास का एस्टैब्लिशमेंट होना शुरू हो जाता है। अब वो मेन लाइन चोलास को एस्टैब्लिश कौन करते हैं? सबसे पहले व्यक्ति जो रहेंगे that is going to be the Vijayalaya Chola. ये फाउंडर हैं इस पर्टिकुलर डायनेस्टी के और ये फ्यूडेटरी किसके थे? पल्लवास ऑफ कांची के, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे आप देखिए, पल्लवास, पल्लवास का जो रूल था वो इतना एक्सटेंड हो चुका था, पल्लवास का रूल इतना एक्सटेंड हो चुका था, ये जो है ना, ये वाले जो हाईलाइट किया है मैंने, ये पल्लवास है, ठीक है। और यहाँ पर एक एरिया था जो चोला रूलर्स का था और ये चोला रूलर्स उनके फ्यूडेटरी थे। तो जैसे ही पता चलता है कि भाई ये पल्लवास बहुत कमजोर हैं, तब जाके इन्होंने उनको डिपोज कर लिया और विजयाला ने अपनी एक नया साम्राज्य बना दिया, that is the Chola empire. इसके बाद बहुत अलग-अलग पावरफुल रूलर्स आए, जैसे कि विजयाला के बाद आदित्य वन आए, आदित्य वन के बाद परांटका आए। परांटका ने अपने एरियाज को और ज्यादा एक्सपांड कर लिया और उन्होंने अपने टाइटल्स अडॉप्ट करे, that is the Madurantaka and Madurai Konda. ये टाइटल्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि यूपीएससी आपसे इन्हीं टाइटल्स के बारे में सवाल पूछेगा, तो इसको ध्यान रखना है, है ना। अब इसके बाद परांटका सेकंड, सुंदर चोल। अब ये बहुत सारे पावरफुल राजा थे, इन्हीं के अंदर अगर मैं सबसे पावरफुल, मतलब मोस्ट ऑफ द पावरफुल राजाओं के अंदर अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट लोगों की मैं बात करूं, so the first one it is going to be the Raja Raja one, okay, Raja Raja Chola. ये जो राजा राजा चोल हैं, इन्होंने अपने डायनेस्टी को और एक्सपांड किया और साउथ इंडिया के मेजर एरियाज को इन्होंने अपने अंडर लिया। सिर्फ साउथ इंडिया तक ही ये नहीं रुके, ये श्रीलंका के ऊपर भी इन्होंने कब्जा किया, नॉर्दर्न पार्ट ऑफ श्रीलंका, और उसको इन्होंने नया नाम दे दिया था जिसको हम बोलते हैं मुम्मुडी चोला, ठीक है, मुम्मुडी चोला। अब उसी के बेसिस पे इन्होंने एक टाइटल भी अडॉप्ट कर लिया था, that is the Mummudi Chola Deva. And इसके अलावा इन्होंने एक दूसरा टाइटल भी अडॉप्ट किया, that is the Ulagalantha Perumal. After the Raja Raja Chola there is going to be his son Rajendra Chola, जिन्होंने अलग-अलग टाइटल्स अडॉप्ट किए क्योंकि इन्होंने अलग-अलग जो एरियाज है उसके ऊपर कैप्चर कर लिया, ठीक है। दैट इज, अगर मैं टाइटल की बात करूं, जैसे यहाँ पर मधुरंटका है ना, या, या मदुरई कोंडा, मदुरई कोंडा मतलब कॉन्करर ऑफ मदुरई, तो वैसे ही अगर राजेंद्र चोला वन अगर अलग-अलग एरियाज को कॉन्कर कर रहे हैं तो मतलब वो उन एरियाज के हिसाब से अपना नाम रखेंगे। ओके, सो यहाँ पर सो, इन्होंने भी एंड राजेंद्र चोला के थिरुमलई इंस्क्रिप्शन के हिसाब से हमने क्या देखा कि ये नॉर्थ इंडिया गए थे, महिपाल जो पाल साम्राज्य के थे उनको इन्होंने डिफीट कर दिया। Okay, that is one thing. After, after Rajendra Chola अलग-अलग अलग-अलग राजा और आए, लेकिन ये जो राजा थे ये इतने पावरफुल नहीं थे, तो क्योंकि वो पावरफुल नहीं थे तो साउथ इंडिया के अंदर कुछ दूसरे डिनेस्टीज भी थे, that is going to be the Pandyas. And वो पंड्यास से जब जंग लड़ रहे थे तो पंड्यास ने अंत में चोलास को हरा दिया। Okay, so that is one thing. Now वही जब मैं लेटर रूलर्स की बात कर रहा हूँ, देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे लेटर रूलर्स का नाम मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। Kulothunga, Kulothunga last major powerful ruler थे। कुलोथुंगा के बाद जो रूलर्स आए ना वो सारे बहुत कमजोर रूलर्स थे, केपेबल इतने नहीं थे जो इतने बड़े साम्राज्य को एकत्रित करके रख सके। आफ्टर, आफ्टर ये particular episode, okay, contemporary period में उसी टाइम फ्रेम में एक और चीज होता है, दैट इज इंडिया के अंदर बाहर से इन्वेजन होने लग जाते हैं। जैसे कि ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल जब चल रहा है राष्ट्रकूटास, पालास एंड गुर्जर प्रतिहार के बीच में, तो ये जंग के अंदर बहुत रिसोर्सेज लॉस्ट हो रहे हैं and because of that western लोगों को, ये जो फॉरेनर्स हैं उनको एक मौका मिल जाता है इंडिया के ऊपर हमला करने का। One of the earliest invaders into India it was going to be Mohammad bin Qasim, जो 712 एडी में भारत के सिंध एरिया के अंदर, अखंड भारत के सिंध एरिया के अंदर वो हाँ, हमला करता है। और वहां पर एक राजा होते हैं जिनका नाम होता है राजा दाहिर। वो उसको मार के, राजा दाहिर सिंध के राजा होते हैं आ, उस पर्टिकुलर समय पे। उसके पहले दाहिर के पहले वहां पर बुद्धिस्ट साम्राज्य था, दाहिर ने वो हटा के अपना खुद का साम्राज्य एस्टेब्लिश किया। मोहम्मद बिन कासिम आता है, दाहिर को हराता है, ठीक है, मार देता है एंड then दाहिर के एरिया के ऊपर कुछ समय तक राज करते रहता है। Okay, and at that point of time major major जो कंटेंशन था ना इनके बीच में, आ, वो था the port of Deval. Port of Deval मतलब आज के समय का जो कराची पोर्ट है उसके बेसिस के ऊपर इनका मेन टकराव था। इसके बाद वहां पर मतलब लगभग 200 सालों तक किसी ने भारत के ऊपर आक्रमण नहीं किया, लेकिन गजनी, उसके बाद एक डिनेस्टी होती है द गजनवीड एम्पायर, उसका जो मोहम्मद ऑफ गजनी है वो इंडिया के ऊपर इन्वेड करता है। वो लगभग वो लगभग लगभग बहुत सारे इन्वेजन करता है, मतलब उसके अंदर वो टोटल 17 रेड्स इंडिया के अंदर करता है, जिसके अंदर वो सोलहवां रेड सोमनाथ मंदिर के ऊपर कर, करता है। मेजर इसके रेड्स का टारगेट क्या होता है, that is going to be the temples of India. Okay, and ये मंदिरों के सोने को ये लूट के वापस लेके जा रहा था। आफ्टर मोहम्मद गजनी, महमूद ऑफ घुरी ये भारत के अंदर इन्वेड करना शुरू करता है ग्यारह सौ पचहत्तर एडी के बाद से, एंड वो अलग-अलग अलग-अलग लोगों के साथ वो यहाँ पर जंग लड़ता है।
एंड एंड इसी पर्टिकुलर जंग में वो एक व्यक्ति के साथ जंग लड़ता है, that is going to be the battle of Tarain, that is the Prithviraj Chauhan. दो जंग लड़ते हैं, 1191 में पृथ्वीराज जीत जाते हैं, बट 1192 में पृथ्वीराज की हार होती है। एंड जैसे ही हार होती है वैसे ही मोहम्मद घुरी इंडिया के अलग अलग एरियाज के अंदर एक्सपांड करने लगता है। उस टाइम पे मोहम्मद घुरी के तीन जनरल्स होते हैं। The first and the most capable was Qutubuddin Aibak, the second is is going to be Nasiruddin Qabacha and third is Tajuddin Yalduz. ये तीनों गवर्नर्स, ये तीनों जनरल्स में से, मिलिट्री जनरल्स में से सबसे पावरफुल कुतुबुद्दीन ऐबक होते हैं। तो घुरी के मृत्यु के बाद यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक अगले आ, मतलब उन, वो अपना एक नया डिनेस्टी एस्टैब्लिश कर लेते हैं and at that point of time वो स्लेव डिनेस्टी कहलाता है। एंड इसी के साथ दिल्ली सल्तनत का भारत के अंदर शुरुआत होता है, अर्ली मेडिवल का समापन होता है एंड एक्चुअल मेडिवल पीरियड का शुरुआत होता है। Okay, so this is going to be यहाँ पर यहाँ पर जो मोहम्मद घुरी है उसकी मृत्यु उसकी मृत्यु एक पर्टिकुलर खोकर ट्राइब की वजह से होती है। और ये खोकर ट्राइब जो है ना, ये बहुत खोखा ट्राइब था जिससे मोहम्मद घुरी भी डरता था। तो यहाँ पर आपने ये खोकर ट्राइब याद रखना है और इसका एसोसिएशन मोहम्मद घुरी के साथ याद रखना है। और साथ ही जो भी अभी तक हमने पढ़ा है, ये जो हमने पढ़ाई करी है उसको कहीं ना कहीं तो अप्लाई करना पड़ेगा ना कि क्या हम Prelims के अंदर इसको एक्चुअल में हम कर पा रहे हैं क्या। एंड Prelims में हमें तो पता है ना कि सिर्फ 100 105 मार्क्स अगर हम ला ले तो कहीं ना कहीं हम सेफ हैं। ओके, सो वो चीज़ करने के लिए जो भी हम पढ़ते हैं उसको हम सही तरीके से अप्लाई कर सकें, एग्जामिनेशन को अच्छे से एंड पॉजिटिवली हम क्लियर कर सकें। कीपिंग that in mind आपको मिनिमम 100 स्कोर 105 स्कोर आ जाए, उस हिसाब से we have launch this particular test series that is the Shatak plus, जिसके अंदर आपको लाइव आंसर डिस्कशन हम देंगे। 50 जो 50 मार्क्स के 50 क्वेश्चंस के टेस्ट सीरीज रहेंगे, ठीक है। वो वैसे ही हम 20 टेस्ट आपको प्रोवाइड करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट यहाँ पर एआई बेस्ड आपका टेस्ट एनालिसिस होगा, कौन से एरियाज वीक हैं, किसके ऊपर आपको वर्क करने की जरूरत है, ये सारी चीज़ें हम इस पर्टिकुलर मॉड्यूल के अंदर देंगे। हमारे जो थाउजेंड्स ऑफ एस्पिरेंट्स जो इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज को देख रहे हैं, ये मतलब जो इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज में एनरोल्ड हैं, उनका रैंकिंग डेली टेस्ट के अंदर उनका डेली रैंकिंग होगा कि वो कौन से रैंक पे स्टैंड कर रहे हैं, ताकि आपको पता चल रहा है कि आपको कितनी मेहनत करने की जरूरत है। तो ये सारी चीजें हम इस पर्टिकुलर टेस्ट सीरीज के अंदर लाए हैं साथियों। सो इसके इसके भी जो डिटेल्स हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिए गए हैं। So you can click on the link and you can enroll for clearing the prelims examination very much smoothly and easily. अलग अलग का, कारखाने इन्होंने बनाए ताकि स्लेव्स को वहां पर ये एम्प्लॉयमेंट कर सके और अपना प्रोडक्शन एक्टिविटी बढ़ा सके। So this is one major thing done by Firoz Shah Tughlaq. इसके बाद फिरोज शाह तुगलक आखिरी मेजर पावरफुल रूलर था तुगलक डायनेस्टी का। इसके बाद बहुत कमजोर रूलर्स यहाँ पर तुगलक साम्राज्य के सुल्तान के पद पे बैठते हैं जो साम्राज्य को एकत्रित नहीं रख पाते हैं, जैसे कि गियाथ उद्दीन तुगलक, इसके बाद Abu Bakr Shah, then Mohammad Shah, then Nasiruddin Mohammad Shah. अब ये जो लोग हैं ना, देखिए कितने कितने समय के लिए बस ये लोग राजा बन रहे हैं। और अगर कोई ज्यादा समय के लिए भी राजा बन रहा है तो he is just a puppet ruler.
ओके, क्योंकि इस टाइम पे कोई ना कोई नोबल बहुत ज़्यादा पावरफुल रहेगा और वो उसको सुल्तान को उस पद पे बिठाएगा और खुद फायदा में रहेगा। That is acting as a de facto person. अब इसी टाइम पे क्या हो गया ना, during the time of Nasiruddin Mohammad Shah, एक व्यक्ति that is the Timur, Timur Bharat के ऊपर इन्वेड करता है 1398 एडी में। एंड जब तिमूर का एक जनरल होता है that is the Khizr Khan, वो इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के अंदर बहुत पावरफुल रहता है। ओके, वो वो यहाँ पर इस व्यक्ति को that is the Nasiruddin Mohammad Shah को कुछ टाइम तक राज करने देता है, लेकिन जब उसे लगता है कि नहीं भाई अब तो इसे हटाना पड़ेगा, तब जाके 1414 में खिजर खान क्या करता है कि नसीरुद्दीन मोहम्मद शाह को हटा देता है। 1398 में ही वो ऑलरेडी हट चुके थे इनडायरेक्टली, ओके, बस पद से नहीं हटाया था, लेकिन खिजर खान ने यहाँ पर उसे ऑफिशियली पद से हटा के 1414 में अपना खुद का डिनेस्टी एस्टैब्लिश कर दिया and that is going to be known as the Sayyid dynasty. Sayyid dynasty लगभग लगभग 35-40 सालों के लिए चला, दैट इज टिल 1451। इसके चार अलग-अलग रूलर्स रहे थे। खिजर खान जो है ना, ये तिमूर के बेटे शाहरुख के नाम पे बस इंडिया के अंदर रूल कर रहा था। खिजर खान के बाद Mubarak Shah, then Mohammad Shah and then Alauddin Alam Shah. जब अलाउद्दीन आलम शाह था उस टाइम पे भारत के अंदर ही नॉर्थ इंडिया में जो लोधी साम्राज्य था, मतलब लोधी लोग थे, that is the first person is the Bahlol Lodi. ये व्यक्ति ने मौका देख के इसको अलाउद्दीन आलम शाह को हटा दिया और अपना खुद का डिनेस्टी एस्टैब्लिश कर दिया, that is the Lodi dynasty. और लोधी डिनेस्टी लगभग लगभग 70 सालों तक रूल करता है, 75 सालों तक भारत के अंदर रूल करता है, 75-76 सालों तक। एंड इसके अंदर टोटल तीन मेजर रूलर्स रहे हैं। सबसे पहले बहलोल लोधी होते हैं, then Sikandar Lodi and finally Ibrahim Lodi. Ibrahim Lodi के टाइम पे ही बाबर आते हैं, ज़हीरुद्दीन बाबर, एंड वो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत करके यहाँ पर इनको हरा देते हैं एंड उसी के बाद से मुगल साम्राज्य का यहाँ पर नींव होता है। अब मुगल साम्राज्य 1526 में बनता है एंड वो 1857 तक उसका वो चलते रहता है। ठीक है, 1857 में आ, क्या हो गया कि जो फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था, जिसको हम रिवॉल्ट ऑफ 1857 के नाम से भी जानते हैं, वो पर्टिकुलर बैटल के अंदर जो बहादुर शाह जफर थे मुगल एम्परर, उनके बेटों को, प्रिंसेस को मार दिया गया। Okay, that is Mughal line को खत्म कर दिया गया एंड बहादुर शाह जफर को जेल भेज दिया गया, दैट इज एग्जाइल में भेज दिया गया रंगून में, जहां पर 1862 में उनकी मृत्यु हो जाती है। Okay, so because of that यहाँ पर मुगल साम्राज्य खत्म हो जाता है। अब मुगल साम्राज्य में ये जो क्रोनोलॉजी है ना साथियों, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर यही क्रोनोलॉजी यूपीएससी को पता है कि आपको जो स्टार्टिंग वाले हैं ना, that is Babur, Humayun, Akbar, Jahangir, Shahjahan, Aurangzeb, ये क्रोनोलॉजी आपको पता है। बट यूपीएससी को पता है कि एस्पिरेंट्स लेटर क्रोनोलॉजी के ऊपर बात नहीं करते, मतलब इतना ज़्यादा वर्क नहीं करते। तो ये जो लेटर क्रोनोलॉजी है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैंने क्रोनोलॉजी के साथ साथ टाइम और कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी ऐड करा हुआ है, जिसको आपको पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
ओके, इसके डिटेल्स ये क्योंकि ये एक टाइमलाइन है, यहाँ पर हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा सकते हैं, ठीक है, कि ये पर्टिकुलर व्यक्ति ने ये कार्य किया एंड वो कार्य किया, नहीं, उसके लिए will come up before the prelims with another particular session. Okay, that is a master series on, that is you know a long series on covering the whole of history. Okay, but however ये टाइमलाइन बेस्ड अप्रोच है तो इसके लिए हम इतना ही रखेंगे। ऑलराइट, नाउ इसी के साथ साथ एक लास्ट अनाउंसमेंट आपके लिए करना चाहूँगा दैट हमारे यूपीएससी के अंदर जो सीसैट का जो टॉपिक्स होते हैं वो 2023 का टॉपिक आपने देख ही लिया था कितना ज़्यादा टफ था। सो, ताकि वो आपको टफ ना लगे एंड आप सीसैट को बहुत आसानी से क्लियर कर सकें, उसी के लिए हमने सीसैट का एक क्रैश कोर्स भी लॉन्च किया है एंड ये क्रैश कोर्स के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में मिल जाएंगे। ओके, सो जल्द से जल्द लिंक के ऊपर क्लिक करें and join the crash course and clear the prelims with ease. So with this I will end this particular session. I hope आप सभी को बहुत अच्छे से समझ गया रहेगा। ओके, अगर कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताइए, आपके कमेंट्स को रिवर्ट बैक करूंगा मैं, एड्रेस करूंगा आपकी क्वेरीज को। With this thank you everybody for watching the session.